इस्टुडेंट आजम पढ़ेंगे क्लास थर्ड का हिंदी टेक्स चैप्टर त्री चैप्टर निवाकर बिल्ली का इंसाथ तो आई आम बुक रीट करते हैं बाहरी कमरे में कोई आदमी नहीं है वहां मेजपर मिठाई से भरा हुआ एक डिप्बा रखा है तभी एक बंदर कमरे में घुस्ता है बंदर चारोड देखकर अरेवा मेज़ पर मिठाई का डिपा यहां तो कोई रोकने वाला भी नहीं चलू डिपा उठाता हूँ बाहर किसी पेड़ पर बैठ कर मजे से खाऊंगा बंदर डिपा उठा लेता है तभी एक दूसरा बंदर भीतर आता है और उस डिप्बे पर जपड़ता है दूसरा बंदर पहले बंदर से वां सारे माल पर अकेले ही हाथ साफ करना चाहते हो डिपा पहले मैंने देखा था यह मेरा है पहला बंदर डिप्बे को पहले हाथ मैंने लगाया यह मेरा है मेरा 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 दूसरा बंदर डिप्बा छीनते हुए मैं देखता हूँ तुम कैसे नहीं देते हो मुझे मिठाई का डिप्बा पहला बंदर डिप्बा अपनी और खीशते हुए अरे छोड़ो छोड़ो डिप्बा टोट जाएगा सब माल विखर कर मिठी में मिल जाएगा दूसरा बंदर डिप्बा टूटता है तो टूट जाने दो मैं इसे छोड़ूंगा नहीं पहला बंदर अरे पागल मत बनो जल्दी यहां से भागो कोई आ गया तो मिठाई की जगा डंडे खाने को मिलेंगे दूर किसी पेड की छाया में बैठकर आपस में बटवारा कर लेंगे दूसरा बंदर ठीक है दोनों बंदर टिब्बे को पकड़े पकड़े बाहर आकर एक पेड के नीजे पहुंशते हैं दूसरा बंदर तो अब हो जाये बटवारा पहला बंदर ठीक है देखो इसमें रसगुले और बर्फिया है रसगुले मेरे और बर्फिया तुम्हारी दूसरा बंदर वा वा बड़े चालाग हो तुम, मोटे मोटे रसधार रसगुले, तुम लोगे और मुझे दोगे बर्फी के छोटे छोटे से टुकडे, भैया रसगुले मुझे ही क्यों नहीं दे देते पहला बंदर, मुझे रजगुले बहुत अच्छे लगते हैं, दूसरा बंदर, ये रसीले रजगुले मुझे ही क्या बुरी लगते हैं, पहला बंदर, अरे भाई, सच मानो, बरफिया बहुत अच्छी हैं, दूसरा बंदर, तो अच्छी चीज तुम्ही ले लो ना, पहला दूसरा बंदर मिठाई का डिपा छीन रहा है दूसरा बंदर जूट मिठाई का डिपा मीरा है डिपा मैंने पहले देखा था पहला बंदर गलत डिपे को मैंने पहले हाथ लगाया था बिल्ली मौसी तब तो डिपा मीरा ही है ना तुम्ही फैसला करो दूसरा बंदर चलो मौसी से ही फैसला क जो मौसिक है वही ठी बिल्ली मन ही मन खुष होकर पहले बंदर बिल्लियों के जगड़े सुल जाते थे अब हमारी बारी है चलो तुम दोनों का जगड़ा तुम मुझे निप्टाना ही पड़ीगा दोनों बंदर खुष होकर आप कितनी अच्छी है बिल्ली मौसी बिल्ली अच्छा इधर लाव मिठाई का डिबबा दोनों बंदर यहलो डिबबा बंदर बिल्ली को डिबबा देता है बिल्ली डिबबा खोलती है बिल्ली देखो एक दो तीन चार पांच है साथ आठ नौ ए ह वैं नौ टुकडे बर्फी के एक को मिलेंगे चार दूसरे को पाँच दोनों बंदर एक साथ वाँ या कैसा इंसाफ है दोनों को बराबर हिस्सा मिलना चाहिए बिल्ली कुछ सोच कर हम लो बन गई बात दोनों को बराबर हिस्सा मिल जाएगा बिल्ली बर्फी का एक टुकड़ा अपने मुँ में डाल लेती है बिल्ली वाँ वाँ बहुत बढ़िया है बर्फी पहला बंदर हाँ हाँ कोई बात है अब मुझे मेरा हिस्सा दो बिल्ली मिठाई के टिपे के ऊपर मिठाई के चार चार टुकड़े अलग अलग रख देती है बिल्ली अब उठाओ अपने अपने सामने का हिस्सा पहला बंदर मिठाई को देखकर मेरे टुकड़े तो छोटे छोटे हैं दूसरा बंदर मेरे टुकले तो और भी छोटे हैं, बिल्ली फिर तो तराजों की जरूरत पड़ेगी, उधर देखो उस दुकान पर खाले बैठा हुआ दुकांदार उंग रहा है, दोनों दोड़कर जाओ और तराजों ले आओ, फिर दो मिनट में बटवारा हो जाएगा. बैठा सोने लगता है, वे फौरन तराजों उठाकर बिल्ली की योड दोड़ते हैं, पहला बंदर पास पहुचकर, यहां तो बिल्ली मौस्य दिखाई ही नहीं देती, दूसरा बंदर अपनी आख मलते हुए, अरे बिल्ली ही नहीं, यहां तो मिठाई का डिबा भी नहीं, रिबा दिखाई नहीं देता, पहला बंदर मारे गए, हमारी मिठाई लेकर चालाग बिल्ली गायब हो गई, दूसरा बंदर एक कागर उठाकर, यह कागर कहां से आया, देखो इस पर क्या लिखा है, पहला बंदर पढ़ते हुए, लिखा है, भोदु राम बंदरों अब न पहली और उस गुलो का, सही भैसला कर देगा, दोनों बंदर बैठ कर रोते हैं, इस कहाने में दोनों बंदर बैठ कर रोते हैं, कभी भी आपस की जगड़े में तीसरे को नहीं उलाना चाहिए, तीसरा आया, अपना फैयदा उठा के चला गया, बिल्ली सारी मिठाई का डि बाली के चली गई ऐसे आप इस बुक को पढ़ेंगे इस कहाने को अच्छे से समझेंगे आज आपका क्लास यहीं उखर हो रहा है थैंक यू